संसद में जो काम वो ऐसी नहीं कर सके पाँच्वी बार संसद बने राहुल भी नहीं कर पाए वो काम पियम मोदी की बेटी ने कर दिया जै फलस्ती तुनिया के सबसे बड़े लोग तांत्रिक देश हिंदुस्तान में चुना हुआ नतीजे आये लगातार तीसरी बार मोदी सरकार भी सत्ता में आ गई और नए नवेले संसदों का शपत ग्रहण भी हो गया तो वहीं इसी दोरान संसद में शपत लेने वाली एक संसद ऐसी भी थी जिनके लिए खुद पियम मोदी चुना प्रचार करने के लिए बिहार गये थे और जब चुनावी नतीजे आये तो इस महिला संसद ने जहां इतिहास रस दिया तो वहीं शपत ग्रहण के दिन कुछ ऐसा कर दिखाया जो वैसी और राहूल गांधी जैसे संसद भी नहीं कर पाए दरसल देश की संसद में जब शपत ग्रहण हो रहा था इस दोरान तमाम ने संसदोन ने प्रोटे में स्पीकर के सामने संसद पत की शपत ली जिन्वें असदु दिनों वैसी राहूल गांधी जैसे कुछ संसद थे जो कई बार जीत कर संसद पहुँच चुके हैं लेकिन इसके बावजूद जब बार शपत लेने की आई तो परचा पढ़े बिना संसद पत की शपत नहीं ले पाए जै हिंद जै सम्विदान मैं असदु दिनों वैसी जिसे लोकसवा का रुकुन मनतखब किया गया है अल्लह के नाम से हल उटाता हूँ कि मैं भारत की आईन पर जो खानून के मुझब तैप आया है एतिखाद रखूँगा उसका वफादार रहूँगा मैं भारत के इक्तदार आला और सालिमियत को बरखरार रखूँगा और जिस उहदे को मैं समानने वाला हूँ इसके फराइज और वफादारी से अंजाम दोंगा राहूल गांधी असद दुद्धी नो वैसी जैसे कई पुराने सांसुदों ने जहां परचा देखकर सांसत पत की शपत ली तो ही बिहार की समस्ती प्रलोकसभा सीच से पहली बार चुनाव जीत कराने वाली युवानेता शामभवी चौधी ने बिना कोई परचा देखे संसत पत की शपत लेकर संसत ही नहीं पूरे देश को चौका दिया मैं शामभवी जो लोकसभा की सदस से निर्वाचित हुई हूँ इश्वर की शपत लेती हूँ कि मैं विधी द्वारा स्थापित भारत के सम्विधान के प्रती सची श्रद्धा और निष्ठा रखूँगी मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुन रखूँगी तथा जिस पत को मैं ग्रहन करने वाली हूँ उसके करतव्यों का श्रद्धा पूर्वक निर्वाहन करूँगी समस्तिपुर से जीत कर देश की सबसे युवा महिला सांसत बनी शांभवी चौधरी पहली बार संसत पहुची हैं लेकिन इसके बावजूद उन्हें शपत लेने के लिए किसी पर्ची की जरुवत नहीं पड़ी क्योंकि शपत के दोरान बोले जाने वाले शब्द सांभवी चौधरी ने याद कर लिये थी और जब शपत के लिए बुलाया गया तो पर्चे पर नजर जुका कर शपत लेने की बजाए फुल कॉन्फिडेंस के साथ बिना देखे शपत लेते विये नजर आई एक बार फिर देखे शांभवी चौधरी का सपत ग्रहन मैं शांभवी जो लोगसभा की सदस से निर्वाचित हुई हूँ इश्वर की सपत लेती हूँ कि मैं विधी द्वारा स्थापित भारत के सम्विधान के प्रती सची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुन रखूंगी तथा जिस पत को मैं ग्रहन करने वाली हूँ उसके करतव्यों का श्रद्धा पूर्वक निर्वाहन करूंगी चिराग पास्वान की लोग जनसक्ती पाल्टी के टिकट पर चुनाव लणने वाली शामवी चौधरी कॉंग्रेस हों मीदवार सन्नी हजारी को एक लाग सत्ता सी हजार से बी जादा वोटों से हरा कर संसत पहुची है जिनके लिए खुद पियम मोधी चुनाव प्रचार करने गए थे और उन्हें अपनी बेटी बता कर जनता से वोट मागा था आर समस्ति पूर से एलजेपी की हमारी बेटी स्रीमती सामभवी चोधरी जी पूरे हिंदुस्तान की सबसे छोटी उमर की बेटी चुनाव लड़ रही है आप सब आशिरवाद दीजिए ये हमारी बेटी तो जीतनी ही चाहिए चुनाव जीतने के बाद परचा देखे बिना शपत लेने वाली युवा सांसद शामभवी चोधरी के परिवार के बारे में बता दे कि उनके पिता अशोक चोधरी बिहार की नितीज सरकार में कैबिनेट मंत्री है जो हाली में कॉंग्रेस छोड़ कर जेडियू में शामिल हुए है शामभवी के दादा महावीर चोधरी भी कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता थे यानि वो अपने परिवार की तीसरी पीडी की नेता है दिल्ली स्कूल आफ एकोनॉमिक्स से आठ से एमे करने वाली शामभवी चोधरी पच्चिस साल की है उन्होंने पूर्वा आईपियस अफसर आचार किशोर कुडाल के बेटे से लम वेरिच की है ऐसे तेस्तर रार्गिवा सांसत के बारे में आपका क्या कहना है अपनी राय कमेंट कर हमें जरूर बताएं साथी शामभी चोधरी के नेता चिराग पास्वान ने संसंद में क्या कुछ कहा है आई आपको सुनाते हैं सिरी चिराग पास्वान थांक यू सो मुश्पीकर सर सर सबसे बहले I would want to take this opportunity to congratulate you on behalf of my party लोगजन शक्ति पार्टी रामविलास सर हम लोग को बहुत खुशी है आपको पुना इस शेयर पर देखकर अठार्मी लोगसभा में जिस तरीके से पुना आपको ये जिम्मेदारी मिली है हम सब का सर सतर्मी लोगसभा का एक अपना अनुभव है उस वक जिस तरीके से आपने महिलाओं को और युवाओं को ऐसे सांसर जो पहली बार चुनकर आए सर उनको आपने प्रोचसाहित करने का काम किया सामने से आपने उनको मौका देने का काम किया सर इस बार मेरी पार्टी में भी महिलाओं और युवाओं की तादाद है उमीद मैं यही रखूँगा कि उनको भी आप उसी तरीके से मौका देंगे मेरे नेता मेरे पिता अधनिय रामविलास पासवान जी के विचारों को लेकर हमारी पार्टी आगे बढ़ने का काम कर रही है आपने पिछले पास साल में साथ इन तमाम विचारों को इस सदन में रखने का मौका दिया और इस बात को सर कहने में मुझे कतई कोई संकोच नहीं है कि आपके द्वारा जो फैसले पिछले पास सालों में लिए गए उसने सम्विधान की मर्यादा को बढ़ाने का काम किया और लोग तंत्र को और मजबूती देने का काम किया सर हम लोग चुनाओ बहार लड़कर आ गए है मैं तमाम साथियों से यही आगरा करूँगा कि जहां चुनाओ लड़ना था हम लोग लड़ चुके हैं अब हम सब की जिम्मेदारी है कि अपने अपने छेत्र के मुद्दो को हम लोग यहां पर रखें और अपने देश को आगे लेकर जाने की जिम्मेदारी के साथ हम लोग यहां पर कारे करने का प्रयास करें सर आज सिर्फ आपको बधाई देने के उद्देश से हम लोग खड़े हुए हैं पर हां कई बार जब विपश्च के द्वारा कई बाते कही जाती हैं मैं इतना भी मैं जरूर आगरा करूंगा कि जब एक उंगली आप किसी की तरफ उठाते हैं तो बाकी उंगलियां आपकी त पर जब आप स्पीकर के पद की बात करते हैं आप डेप्यूटी स्पीकर के पद की बात करते हैं तो कई राज्ये ऐसे हैं जहां पे स्पीकर का पद और डेप्यूटी स्पीकर का पद भी आप भी के पास हैं जहां पर सरकार एंडिये का कोई घड़क दल नहीं चला रहा वि जैसे पिछले पांच सालों में मिला, मैं एक बार फिर से अपनी पार्टी की तरफ से लोगजन शक्ती पार्टी राम विलास की तरफ से आपका पुना स्वागत करता हूँ, पिछले पांच साल के लिए आपको बधाई देता हूँ और अगले पांच साल के लिए आपको शुक कामना देता हूँ, धन्यवाद सर्ट